नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका NewZ World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं उत्तराखंड की खास खबरों पर। सीएम Trivendra singh rawat के एक आदेश से उत्तराखंड शासन के अफसरों में हड़कंप मचा हुआ है। मुख्यमंत्री Trivendra singh rawat 15 फरवरी से जिलावार सभी विधानसभाओं का विकास योजनाओं की समीक्षा करने जा रहे हैं। समीक्षा का एजेंडा मुख्यमंत्री की विधानसभाओं को लेकर की गई घोषणाएं रहेंगी जो पूरी नहीं हो पाई हैं। माना जा रहा है कि लेट लतीफी पर अफसरों पर गाज गिर सकती है। मुख्यमंत्री सचिवालय में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जिलाधिकारियों से एक एक घोषणा के बारे में जानकारी लेंगे। इस दौरान संबंधित जिला के विधायक भी मौजूद रहेंगे। और वहीं उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत 2022 का विधानसभा चुनाव नहीं लड़ने का ऐलान कर चुके हैं, लेकिन आने वाले चुनाव में मुख्यमंत्री का चेहरा बनने की मांग कांग्रेस में लगातार उठ रही है। पूर्व कैबिनेट मंत्री और राज्यसभा सांसद रह चुके महेंद्र सिंह महारा ने पुरजोर तरीके से हरीश रावत को सीएम का चेहरा बनने की मांग कांग्रेस हाईकमान के सामने रखी है। पूर्व कैबिनेट मंत्री महारा का कहना है कि हरीश रावत उत्तराखंड में कांग्रेस के कद्दावर नेता होने के साथ ही जमीनी नेता भी हैं। हरीश रावत का कुमाऊं, गढ़वाल और तराई के इलाकों में खासा आधार है। ऐसे में अगर कांग्रेस उन्हें मुख्यमंत्री का चेहरा चुनाव से पहले बनाती है तो तय है कि पार्टी को खासा लाभ मिलेगा। महेंद्र सिंह महारा उत्तराखंड कांग्रेस में बड़ा नाम है। पौड़ी गढ़वाल में कांग्रेस और बीजेपी ने चमोली के तपोवन में हुए प्राकृतिक आपदा से बड़े जानमाल के नुकसान में आम आदमी पार्टी के शीर्ष नेतृत्व के कोई बयान न आने को लेकर दोनों पार्टियों ने आरोप लगाए हैं। दरअसल आम आदमी पार्टी उत्तराखंड की 70 सीटों पर चुनाव लड़ने की बात कह रही है, लेकिन उत्तराखंड के चमोली जनपद में इतनी बड़ी आपदा आने पर ना तो सीएम केजरीवाल ना ही डिप्टी सीएम सिसोदिया कहीं नजर आए हैं, ना उनके बयान आए हैं। इसका सीधा मतलब यह है कि आम आदमी पार्टी केवल उत्तराखंड के लोगों की भावनाओं से खिलवाड़ कर रही है। अगर उनके नेता उत्तराखंड का भला चाहते हैं तो इतनी बड़ी आपदा के समय में उत्तराखंड के दौरे पर जरूर आते। ग्लेशियर टूटने से हुए हादसे के बाद से ही राहत और बचाव कार्य लगातार जारी है और इसी दौरान कर्णप्रयाग से 5 किलोमीटर दूर जलगांव के पास एक और शव बरामद हुआ है। बीएसएफ की रेस्क्यू टीम ने कड़ी मेहनत के बाद इस शव को बरामद किया है। जानकारी के मुताबिक रेस्क्यू टीम ने शव को स्थानीय पुलिस को दे दिया है। उत्तराखंड त्रासदी में लापता लोगों की तलाश में नौसेना की मरीन कमांडो जुटे हुए हैं। अब तक 34 लोगों के शव बरामद किए जा चुके हैं और 170 लोग अभी भी लापता हैं। इसी बीच एनटीपीसी की तपोवन टनल में मजदूरों को बचाने में जुटी सेना ने अपने ऑपरेशन में एक बड़ा बदलाव किया है। जी हां, अब सेना टनल के अंदर बहत्तर मीटर पर एक ड्रिल कर रही है। ये ड्रिल करीब 16 मीटर नीचे की तरफ किया जा रहा है। ड्रिल सीधा इस टनल के नीचे से गुजर रही एक टनल में जाकर निकलेगी, जहां इन सभी मजदूरों और प्रोजेक्ट मैनेजर के फंसे होने की पूरी आशंका है।
आज मौनी अमावस्या का स्नान है और इसलिए सुबह से ही बड़ी संख्या में श्रद्धालु गंगा स्नान करने हर की पौड़ी पहुंच रहे हैं। हालांकि कोरोना गाइडलाइंस के चलते इस बार श्रद्धालुओं की संख्या इतनी ज्यादा नहीं है जो पहले हुआ करती थी। वहीं प्रशासन ने सुरक्षा व्यवस्था के पुख्ता इंतजाम किए हुए हैं। पूरा मेला क्षेत्र को 9 जोन और 25 सेक्टरों में बांटा गया है। तीर्थ पुरोहित उज्जवल पंडित के अनुसार मौनी अमावस्या त्याग, तपस्या और ध्यान का पर्व है। इस दिन महिलाएं व्रत रखकर पीपल के पेड़ की पूजा करती हैं और अपने पति की लंबी आयु की कामना करती हैं। वहीं गंगा स्नान का भी इस दिन विशेष महत्व है। इस दिन गंगा स्नान करने से कई युगों का पाप और कष्ट नष्ट हो जाते हैं और मोक्ष की प्राप्ति होती है। वहीं आमतौर पर आज के दिन हर की पौड़ी समेत तमाम गंगा घाटों पर श्रद्धालुओं का रेला उमड़ता है, लेकिन इस बार कोरोना ने इन सब पर रोक सी लगा दी है। उत्तराखंड की भौगोलिक स्थिति किसी चुनौती से कम नहीं है। हिमालय क्षेत्र में लगातार ग्लेशियर पिघलने से विशेषज्ञ डॉक्टर संतोष कुमार राय ने चिंता जाहिर की है। डॉक्टर संतोष ने कहा है कि लगातार जम्मू कश्मीर के काराकोरम में लगातार ग्लेशियर पिघल रहे हैं। साथ ही उन्होंने कहा है कि ग्लेशियर लगातार पीछे भी खिसक रहे हैं, जो चिंता का विषय है। और वहीं देश भर में बढ़ती बेरोजगारी पर विपक्ष की घेराबंदी जारी है। केंद्र और राज्य सरकार को घेरने के लिए एनएसयूआई ने देश भर में नौकरी दो या डिग्री वापस लो अभियान की शुरुआत की है। इस अभियान को उत्तराखंड में भी शुरू किया गया है। एनएसयूआई के प्रदेश प्रभारी सतवीर चौधरी ने कांग्रेस मुख्यालय देहरादून में इस अभियान का पोस्टर लॉन्च किया। एनएसयूआई के प्रदेश प्रभारी सतवीर चौधरी ने बताया कि इस अभियान के तहत बेरोजगार युवा अपनी मार्कशीट को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मेल या फिर चिट्ठी के माध्यम से पोस्ट करेंगे, जिससे केंद्र सरकार बेरोजगारी को दूर करने का प्रयास करे। साथ ही अभियान से जुड़ने के लिए मिस कॉल नंबर भी जारी किए गए हैं। चमोली में आपदा में लापता लोगों की संख्या 204 हो गई है। अब तक रेस्क्यू के बाद 35 शव बरामद कर लिए गए हैं, वहीं 10 शवों की शिनाख्त हो गई है। साथ ही लापता लोगों में एक सौ उनहत्तर लोगों की खोजबीन अभी जारी है। आपको बता दें कि 12 लोगों को सुरक्षित बचा लिया गया है। टनल में 25 से 35 लोग अभी भी फंसे हुए हैं। फिलहाल रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। और वहीं जोशीमठ में ग्लेशियर टूटने से हुए हादसे से हर कोई चिंतित है। इसी के चलते रुड़की आईआईटी के वैज्ञानिक पूरी तरीके से मंथन करने में लगे हुए हैं। रुड़की के वरिष्ठ वैज्ञानिक अजंता गोस्वामी ने बताया कि हम पूरी जानकारी निकाल रहे हैं कि ग्लेशियर टूटने का कारण क्या है। तीर्थनगरी ऋषिकेश में मौनी अमावस्या के दिन बड़ी तादाद में श्रद्धालुओं ने त्रिवेणी घाट पर गंगा में श्रद्धा और आस्था की पावन डुबकी लगाई। इस अवसर पर श्रद्धालु ठंड के बावजूद सुबह चार बजे से ही ऋषिकेश त्रिवेणी घाट पर पहुंचे और गंगा पूजा लगातार किए। माघ महीने की अमावस्या को मौनी अमावस्या कहते हैं। इसका बहुत बड़ा महत्व है और इस दिन गंगा स्नान करने से मनुष्य को मोक्ष की प्राप्ति होती है और उसके सभी पाप समाप्त हो जाते हैं। हालांकि त्रिवेणी घाट पर मटमैला गंगाजल देखकर श्रद्धालु काफी निराश हो गए। ऋषिकेश त्रिवेणी घाट व आसपास के घाटों पर जल पुलिस, स्थानीय पुलिस और एनडीआरएफ टीम यहां पर मौजूद रही है। फिलहाल सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए थे।
Chamoli जिले के तपोवन क्षेत्र में हुए जल प्रलय के बाद कई लोग लापता हैं, जिसको लेकर रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। इस आपदा में कई लोग अपनी जिंदगी गंवा चुके हैं और कई लोग अभी भी लापता हैं। वहीं इस आपदा में रुड़की का एक युवक भी लापता है, जिसको लेकर परिवार में मातम का माहौल छाया हुआ है। युवक पिछले एक साल से निर्माणाधीन बांध में टनल के अंदर जेसीबी चलाने का काम करता था। परिजनों का कहना है कि युवक 6 फरवरी को उनसे आखिरी बार बात हुई थी और 7 फरवरी को संडे होने की वजह से छुट्टी थी, लेकिन कुछ समय के लिए वो टनल में जेसीबी को साइड करने के लिए गया था, तभी सैलाब आ गया और तभी से वो लापता है। एसएसपी प्रीति प्रियदर्शनी ने अपराध रोकने और लोगों से संपर्क बनाए रखने की नई पहल शुरू की है और साथ ही साथ जिले में 17 नए ऑपरेशन शुरू किए हैं। हर थाने और चौकी स्तर पर इन ऑपरेशनों को चलाने के निर्देश दे दिए गए हैं। नशे की रोकथाम से लेकर लोगों को जागरूक करने तक के लिए अलग-अलग ऑपरेशन यहां पर चलाए जा रहे हैं। ऐसे में एसएसपी ने जिले के सभी थाने चौकियों को अधिकारियों को निर्देशित किया है कि ऑपरेशन बाइक जिसमें दो पहिया वाहनों की चेकिंग होगी, ऑपरेशन 4 जिसमें चार पहिया वाहनों की चेकिंग होगी, ऑपरेशन ब्राउन सभी होटल और ढाबों की चेकिंग के लिए बनाए गए हैं, ऑपरेशन रेड में सभी कबाड़ी, मोटर गैराज, मैकेनिक की चेकिंग होगी, ऑपरेशन ब्लू में बॉर्डर के सभी चौकियों और थानों की चेकिंग होगी। हरिद्वार Kumbh मेले के लिए रेलवे प्रशासन पूरी तरीके से तैयार है। रेलवे ने Kumbh मेले से संबंधित सौंदर्यीकरण के लिए सभी काम लगभग पूरे कर लिए हैं। फिलहाल 25 ट्रेनें संचालित की जा रही हैं। आने वाले समय में जो दिशा निर्देश राज्य सरकार या केंद्र सरकार से मिलेंगे उसके अनुसार ट्रेनों की संख्या बढ़ाई जाएगी। हरिद्वार पहुंचे मुरादाबाद डीआरएम तरुण प्रकाश ने प्रेस वार्ता कर बताया कि हरिद्वार महाकुंभ मेले के लिए रेलवे प्रशासन पूरी तरीके से तैयार है। फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। बने रहिए NewZ World India के साथ। नमस्कार।